मद्यपर्देश सभी परवेखशक पहुच चुके हैं और कहा जा रहा है कि सीम शिवराज ने परवेखशकों का किया है स्वागत देखें मद्यपर्देश से भी बड़ी खबर आ रही है जो आपको बता रहे है कि विधायक दल की बैटक में होगा सीम का फैसला और शिवरा सिंग चौहान ने वापे सभी परवेखशकों का स्वागत भी किया है तस्वीर हैं आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से सभी परवेखशकों का स्वागत करतेवे शिवरा सिंग चौहान एरपोर्ट पहुचे हैं तो कि आज तैह हो सकता है MP के नए CM का नाम, प्रतिमा यही इस वक्त का सबसे बड़ा सवाल, लेकिन यह तस्जीर है अपने आप में बहुत महतुपून है, क्योंकि यहाँ पर शिवराज खुद उनी परिवेक्शकों का स्वागत करते हुए, बुल दस्ता देते हुए, उनका स्वागत करते हुए, नाजर आ रहे हैं. और जो टेगलाइन मध्रिप्रदेश को लेकर दी गई कि MP के मन में, मोधी के मन में MP, मगर इस वक्त जितने भी BJP के नेता है या जिनका नाम CM की रेस में चल रहा है, वो यही सोच रहे हैं कि MP के मन में तो मोधी, मगर मोधी के मन में कौन? तस्विर एकबर आपको BJP कारायले की दिखा देते हैं, कई कारेकरता यहां पर पहुचे हुए हैं, जितने विधायक हैं, उन्हें कहा गया है कि आप अपने PSO, गन्मेन को BJP दफ्तर के बाहरी छोड़ें, मिडिया में बातचीत ना करें, सीधे जो है BJP दफ्तर पहुचें एक बजे का समय तई किया गया है, जब यह तमाम BJP के 163 विधायक इस कारायले में पहुचेंगे, पहले फोटो शेशन होगा, लंच होगा, और उसके बाद 3 बचकर 50 मिनट पर BJP विधायक दल की बैठक शुरू होगी, और इसी विधायक दल की बैठक में विधायक अपना चुन लिया गया, अब नाम चर्चा अगर नामों की करें तो देखें जिस तरह से 36 गड़ में आदिवासियों की आबादी सबसे जादा है, लियाजा वहाँ पर BJP ने एक आदिवासी चेहरा दिया, मध्य प्रदेश में OBC फैक्टर हमें दिखाई देता है, 48 फिजदी आब बीजेपी दाव खिल सकती है, अब इसमें दो चेहरे आते हैं, एक है बिल्कुल, चुबं देखें लगातार हमेशा बीजेपी अपनी स्ट्राटजी से अपने फैसलो से चौकाती आई है, एक सर्प्लाइज एलिमेंट हमेशा रहता है, अभी क्यूंकि आप भी बता रहें क किसी समुदाय विशेश से होगा, या फिर किसी ऐसा चेहरा आउ सकता है, जो लाइम लाइट में आओ, किस किस चेहरों के ऊपर कहा जा रहा है कि इसकी पॉसिबिल्टी बन सकती है। दूसरा जो OBC फेक्टर में देखें तो प्रहलाज सिंग पटेल बड़ा नाम है, केंद्री मंत्री रहे हैं, केंद्री नेत्रों तो ने पसंद करता है और दूसरा OBC का करण चेहरा है तो जोती राधित्ति सिंध्या, इन्हें भी आप इग्नोर नहीं कर सकते, ये भी OBC वर इसके बाद संगठन की अगर बात करें तो वीडी शर्मा जिनकी उम्र पचास से बावन वर्ष है और हाल फिलाल के अगर आप फैसलों में देखें तो बीजेपी ने युवा चेहरों पर दाव खेला है, इसके अलावा जितने नेताओं की बात करेंगे, नेरें सिंग तो मर सबसे वरिष्ट नेता है, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष रहे चुके हैं, केंद्री नेत्रवत तुर्क किस तरह से उन्हें पसंद करता है, संसती कार्यमंत्री संसत में रहे हैं, कृष्ण के नाम को लेकर भी चर्चा है कि किसी को इस पर आपती तो कुल मिलाकर MP में शिवराज या किसी और कुताज इस सवाल का जवाब आज बिल सकता है, और इसी के लिए पलपल का अपडेट्स आप तक TV9 भारत वर्ष के तबाम संवाधाता पहुचाते रहेंगे, जो Ground Zero पर मौझूद